कल एक बहुत ही निंदनी घटना घटित हुई जिसके बारे में आप सब को बताना चाहता हूँ कल सुबा अर्विंद केजरिवाल जी के आवास पर स्वाती मालिवाल जी मिलने के लिए पहुँची थी ड्राइंग रूम में इंतजार कर रही थी इस बीच विभव कुमार जी वहाँ पे आते हैं और उन्होंने स्वाती मालिवाल जी के साथ बहुत बद्दिमी जी की अवादता की इस पूरे मामले की जानकारी 112 नमबर पे कॉल करके स्वाती मालिवाल जी ने पुलिस को दी इस घटना की जितनी निंदा की जाये कम है अर्विंद केजरिवाल जी ने पूरी घटना को संग्यान में लिया है और इस पूरे मामले में सक्तकारवाई करने को कहा है जा तक स्वातिमालिवाल जी का प्रस्न है स्वातिमालिवाल जी ने देश के लिए समाज के लिए बड़े काम किये है पार्टी की पुरानी और सीनियर लीडर में से एक है हम सब उनके साथ हैं और निश्चित रूप से यह जो पूरा प्रक्रण हुआ है इसको मुख्य मंत्री जी ने गंभीरता में संज्ञान में लिया है और इस पर कारवाई करेंगे आम आदमी पार्टी ऐसे लोगों का समर्थन नहीं करती है यह सपस्ट करना चाहते हूँ कल एक बहुत ही निंदनी घटना घटित हुई जिसके बारे में आप सब को बताना चाहता हूँ कल सुबा अरविंद केजरिवाल जी के आवास पर स्वाती मालिवाल जी मिलने के लिए पहुँची थी ड्राइंग रूम में इंतजार कर रही थी इस बीच विभव कुमार जी वहां पे आते हैं और उन्होंने स्वाती मालिवाल जी के साथ बहुत बर्तिमी जी की अवदता की इस पूरे मामले की जानकारी 112 नमबर पे कॉल करके स्वाती मालिवाल जी ने पुलिस को दी इस घटना की जितनी निंदा की जाये कम है अर्विंद केजरिवाल जी ने पूरी घटना को संग्यान में लिया है और इस पूरे मामले में सक्तकारवाई करने को कहा है जातक स्वाती मालिवाल जी का प्रस्न है स्वाती मालिवाल जी ने देश के लिए समाज के लिए बड़े काम किये है पार्टी की पुरानी और सीनियर लीडर में से एक है हम सब उनके साथ है और निश्यत रूप से ये जो पूरा प्रक्रन हुआ है इसको मुख्य मंत्री जी ने गंभीरता में संग्यान में लिया है और इस पे कारवाई करेंगे आम आदमी पार्टी ऐसे लोगों का समर्थन नहीं करती है ये सपस्ट करना चाहते पेज को लाइक करें